Hello students, welcome to our channel Electric Mantra. Today we will discuss AC through pure resistive circuit. जैसा कि इससे पहले वाले लेक्चर में देखा था कि लोड कितने तरीके के होते हैं। लोड थ्री टाइप्स के होते हैं, एक Resistive Load होता है, दूसरा inductive load होता है और तीसरा capacitive load होता है। अब हम बात करते हैं कि मान लीजिए अगर ये जो लोड्स हैं तीनों तरह के लोड है, अगर इन्हें हम एसी सप्लाई देंगे तो इसकी में जो बहने वाली करंट है उसमें क्या वेरिएशन होगा, उसकी स्टडी हम यहाँ करेंगे। क्योंकि जैसे कि आप लोग को पता है कि घरों में ज़रूरी नहीं कि आपका सिर्फ और सिर्फ Resistive Load है, आपके घरों में, इंडस्ट्रीज़ में, ऑफिस वगैरह में जितने भी लोड होते हैं वो रेजिस्टिव भी होते हैं, इंडक्टिव भी होते हैं, capacitive load भी होते हैं। तो इन तीनों लोड्स में आप एसी वोल्टेज देते हैं, क्योंकि घरों में आपकी क्या आती है, एसी सप्लाई आती है। जब आप एसी वोल्टेज देते हैं तो उस एसी वोल्टेज की वजह से हर एक लोड का जो करंट है उसमें चेंजमेंट आता है और उस करंट के चेंजमेंट को हमें देखना रहता है ताकि हमें करंट की जानकारी हो जाएगी। तो हमें वोल्टेज तो ऑलरेडी पता है कि हम कितना दे रहे हैं, तो उसकी हेल्प से हम क्या निकाल सकते हैं, पावर निकाल सकते हैं। जैसे कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P equal to V into I। और वोल्टेज हमें ऑलरेडी पहले से पता रहता है और करंट बस हमें देखना रहता है कि करंट इसमें कैसा आ रहा है और उसकी हेल्प से हम पावर निकाल लेते हैं। अगर हमें पावर का पता चल जाएगा तो हमें पता चल जाएगा कि inductive load जो है वो कितनी पावर की खपत कर रहा है या पावर कंज्यूम कर रहा है, या resistive load लगा है तो resistive load कितना आपकी पावर की खपत कर रहा है। जैसे कि हम लोग एनर्जी मीटर जो घरों में मीटर लगे रहते हैं उसके थ्रू देखते हैं। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं AC through pure circuit, pure resistive circuit, या फिर हम हिंदी में बोलेंगे शुद्ध प्रतिरोध परिपथ में एसी सप्लाई। मतलब अगर आपने कोई resistive load लगा है, जैसे कि यहाँ पे हमने circuit में दिखाया एक resistive load लगा है और यहाँ पे हमने एक वोल्टेज से कनेक्ट कर दिया, ये इस तरह का अगर आपको सिंबल दिखे तो ये हमेशा एसी सप्लाई रिप्रेजेंट करता है। एसी का मतलब होता है प्रत्याशी, प्रत्यावर्ती राशियाँ या फिर ऑल्टरनेटिंग क्वांटिटीज। ठीक है, आपके घरों में एसी सप्लाई आती है, आगे जाकर हम आपको बताएंगे दो तरह की सप्लाई होती है, एक एसी सप्लाई होती है दूसरी डीसी सप्लाई होती है, अभी इसके बारे में नहीं जानते हैं। तो क्या है, आपने एक circuit resistive load लिया है, उस resistive load में क्या दिया है आपने, एसी सप्लाई दी है। अगर हम एसी सप्लाई को, जो आपके घरों में एसी सप्लाई आ रही है उसे सीआरओ में देखेंगे तो हमें उसकी वेवफॉर्म जो रहेगी, तरंगे कुछ इस तरह से देखने को मिलेंगी, इस तरह से वेव्स होती है हमेशा। लेकिन एसी सप्लाई इतनी तेज़ी से जाती कि हमें ये तरंगे देखने को नहीं मिलती, हमें लगता है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन जा रही है, लेकिन क्या एक्चुअल में अगर हम उसे जूम करके देंगे तो हमेशा ये इस तरंगों में जाती हैं। तो इस त-, जैसे कि आप लोग मैथ्स में भी पढ़ रहा होगा कि हर एक लाइन की इक्वेशंस होती है, उसी तरह इन तरंगों की अगर इक्वेशन अगर हम लिखें तो वो इक्वेशंस क्या होती है, अगर इन तरंगों की इक्वेशन हम लिखना चाहें मैथमेटिकली तो उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं I am. अगर करंट की बात है तो I am लिख लेंगे और वोल्टेज की बात है तो वी एम। इधर साइन ओमेगा टी, इधर भी साइन ओमेगा टी। ये आपकी वोल्टेज और करंट की इक्वेशन होती है अगर आप एसी सप्लाई दे रहे हैं। डीसी अगर सप्लाई दे रहे हैं तो डीसी में ये आपकी वेवफॉर्म की इक्वेशन नहीं होगी। ठीक है स्टूडेंट, तो मान लीजिए हमने यहाँ पर एसी सप्लाई दे रहे हैं। एसी सप्लाई का मतलब है एसी वोल्टेज दे रहे हैं जो कि साइनोसोइडल फॉर्म में है, और साइनोसोइडल फॉर्म की इक्वेशन क्या होती है यहाँ पे मैंने बताया V equal to V M sine omega T. ठीक है, तो पहली बात तो आपको इतनी पता चल गई। दूसरा पॉइंट क्या आपको इसमें याद रखना है कि इसमें करंट और वोल्टेज सेम फेज में होते हैं, मतलब जैसे ही आपने यहाँ से वोल्टेज अप्लाई करा तुरंत उसमें करंट आना स्टार्ट हो जाएगी। ज़रा सा भी टाइम उन टाइम नहीं लगता है करंट आने में या धारा आने में, जैसे ही वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं तुरंत आपकी करंट आने लगती है। तो सेम फेज बोल रहे कि सेम सेम चले, साथ ही साथ दोनों चलते हैं, वोल्टेज भी जा रहा है और करंट भी साथ जा रही है, तो सेम फेज से बोल रहे हैं। फिर दूसरा पॉइंट याद रखना है इसमें हमें कि इसमें फेज डिफरेंस जो है ज़ीरो होता है। फेज डिफरेंस, अब आप लोग सोच रहे हैं क्या होता है, फेज डिफरेंस का मतलब होता है करंट और वोल्टेज बीच के बीच का डिफरेंस। अब यहाँ अपने हम ऊपर बता ही चुके पॉइंट्स में कि ये दोनों साथ साथ जाते तो कोई डिफरेंस ही नहीं होगा, जैसे ही वोल्टेज जा रही होगी उसी के साथ साथ करंट भी जा रही होगी, तो इनके बीच कोई भी डिफरेंस ही नहीं हमें नजर आएगा। तो इसका फेज डिफरेंस कैसा रहेगा, हमेशा ज़ीरो रहता है। वोल्टेज की बात करें तो वोल्टेज की इक्वेशन आप लोग लर्न कर लीजिए। हमेशा वोल्टेज अगर एसी सप्लाई दे रहे हैं तो वोल्टेज इक्वेशन क्या होगी, V equal to V M sine omega T. अगर आपने ये सप्लाई दी तो इसमें करंट फ्लो होगी, उस करंट की इक्वेशन क्या होगी, I equal to I M sine omega T. ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है, इसका जो पावर फैक्टर होता है हमेशा वन होता है। बहुत पूछा जाता है कि pure resistive circuit या शुद्ध पर, प्रतिरोध परिपथ का पावर फैक्टर या शक्ति गुणांक कितना होता है, तो आप क्या लिखेंगे, वन होता है। अब सोच रहे हैं पावर फैक्टर क्या होता है, पावर फैक्टर भी आपका फेज डिफरेंस की तरह रहता है, मतलब आपकी जो वोल्टेज आपने दिया है उस वोल्टेज की वजह से करंट आ रही होगी, तो करंट हमेशा जो है वोल्टेज के साथ साथ चले, तो उसी को हम एक अच्छा पावर फैक्टर बोलते हैं या शक्ति गुणांक बोलते हैं। अगर मान लीजिए वोल्टेज या करंट थोड़ा डिले हो रही है या लेट आ रही है या पहले आ गई, तो इसका हम क्या बोलेंगे कि पावर फैक्टर अच्छा नहीं है या शक्ति गुणांक अच्छा नहीं, क्योंकि उनकी जो वेव्स हैं एक साथ नहीं चल रही हैं। अब आगे बढ़ते हैं डेरिवेशन की तरफ।
यहाँ हमने डेरिवेशन करी है। सबसे पहले हमने सर्किट बनाया है, एक इस तरह का सर्किट है, Resistive circuit, और यहाँ पे हमने एसी सप्लाई दी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले वोल्टेज दिया। वोल्टेज की इक्वेशन साइनोसोइडल या एसी सप्लाई की क्या होती है, V equal to V M sine omega T, ठीक है। ये हमें ऑलरेडी पहले से पता रहती है कि हम यही वोल्टेज दे रहे हैं, क्योंकि आप, आप लोग को घरों में पता ही है कि आप कितना वोल्टेज दे रहे हैं, तो V पता रहता है। अब करंट कितनी जा रही है उस लोड में हमें ये नहीं पता रहता है, क्योंकि कुछ लोड जो रहते हैं ज़्यादा पावर ले रहे हैं, कुछ कम ले रहे हैं, तो करंट हमें पता ही नहीं चल रही है कि कितनी ज़्यादा आ रही है कितनी कम आ रही है। अब उसकी चीज़ हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने वोल्टेज सप्लाई दिया। अब जैसे कि हम ओम्स लॉ जानते हैं, ओम्स लॉ के according I equal to V upon R होता है। तो I equal to V की जगह अगेन हमने ये क्या रख दी, इक्वेशन को पुट अप कर दिया, V M sine omega T. अगर आप यहाँ से देख रहे होंगे और ओम्स लॉ लगाएंगे तो आपने पढ़ा होगा वी एम अपॉन आर क्या होता है, आई होता है। तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, I am, क्योंकि वी एम लिया है तो यहाँ पे I am ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो करंट है वो बिल्कुल same as it is equation ले रही है जैसी वोल्टेज है। तो इस इक्वेशन से, करंट की इक्वेशन से हमें पता चल जा रहा है कि जैसा वोल्टेज होगा वैसे ही करंट होगा। अगर वोल्टेज धीरे आएगा तो करंट भी धीरे आएगी Resistive load में, सिर्फ और सिर्फ Resistive load के केस में बता रहे हैं, ठीक है। अगर वोल्टेज धीमा आ रहा है तो करंट भी धीरे आएगी। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। ये जो इक्वेशन है आप लोग लर्न कर लीजिएगा। अगेन आगे जाते हैं फेजर डायग्राम। फेजर डायग्राम मतलब होता है आप उसे किसी डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं वोल्टेज करंट के बीच का रिलेशन। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक स्ट्रेट लाइन ली है, एक रेफरेंस पॉइंट लेते हैं जहाँ से आप कुछ ना कुछ स्टार्ट करेंगे, कहीं ना कहीं से तो स्टार्टिंग पॉइंट लेंगे। तो वैसे ही हमने यहाँ पर एक स्टार्टिंग पॉइंट लिया है जिसे हम ओमेगा टी बोल रहे हैं, या फिर एंगल के बात करें तो ज़ीरो एंगल ले लिया, ठीक है। अब यहाँ मैंने दोनों इक्वेशंस लिख दी हैं, V equal to V M sine omega T. Omega T आपका एंगल भी हो सकता है, जैसे 60 डिग्री, 50 डिग्री, कुछ भी आपके क्वेश्चंस में दिया होगा, ठीक है। उसी तरह I is equal to I M sine omega T. तो अगर आप इसकी फेजर की बात करें तो वोल्टेज की बात करें तो वोल्टेज कितनी भी है, ये जो ओमेगा टी ये सब दिखाता है, ये आपकी डिस्टेंस बता रहा होता है, कहाँ से, रेफरेंस पॉइंट से। वोल्टेज की जो रेफरेंस पॉइंट से डिस्टेंस वो कितनी, ओमेगा टी। ओमेगा टी हमें पता ही नहीं कितनी वैल्यू है, कोई हो सकती है सिक्सटी डिग्री, ट्वेंटी डिग्री या फाइव मीटर, कुछ भी, ठीक है। तो हमने यहाँ पे रेफरेंस पॉइंट लिया, एक ओमेगा टी बना दिया। वोल्टेज कितना है, इस एंगल पर बना, तो हमने यहाँ पे वोल्टेज दिखा दिया। अब चलिए वोल्टेज की तो बन गई, अब करंट की बात आती है। करंट कितनी दूरी पे है, फिर मैं आपको बता दे रही हूँ, ये ओमेगा टी क्या दिखाता है, डिस्टेंस दिखाता है आपके रेफरेंस पॉइंट से कितना डिस्टेंस है वोल्टेज का और करंट का। तो करंट की बात आई तो करंट की कितनी डिस्टेंस है रेफरेंस पॉइंट से, ओमेगा टी, तो यहाँ पे हमने ओमेगा टी देख लिया। तो ये देखा कि अरे वोल्टेज और करंट तो दोनों साथ ही साथ है, तो यही चीज़ तो हम पहले पढ़ कर आ रहे कि वोल्टेज और करंट हमेशा सेम फेज में रहते हैं, मतलब से साथ चल रहे हैं। तो अब इतना कॉम्प्लिकेटेड सर्किट ना बना के हम फेजर डायग्राम क्या बनाते थे, एक वोल्टेज बनाते और उसी के साथ करंट। तो इससे हम पता चल जाता है कि वोल्टेज और करंट क्या है, साथ साथ चल रहे हैं। एग्जाम्पल के थ्रू अगर मैं बता दे रही हूँ, जैसे मान लीजिए V equal to V M, sorry V equal to V M sine omega T की जगह 60 डिग्री लिखा है और ओमेगा टी जब 60 तो ये भी 60 डिग्री होगा क्योंकि दोनों की चीज़ें सेम हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने ले लिया ज़ीरो डिग्री, आपका एक रेफरेंस पॉइंट होता है। अब ज़ीरो डिग्री से वोल्टेज कितनी एंगल पर है, 60 एंगल पे, तो आपने वोल्टेज का बना दिया कितना है, 60 डिग्री पे। फिर करंट की बात आती, करंट को भी आपको डायग्राम के थ्रू दिखाना है, चाह दिखाना चाहते तो क्या करेंगे, 60 डिग्री पे करंट का है मैग्नीट्यूड, तो आपने करंट भी देखा 60 पे, उसी पे आ गया। तो इस तरह से आप फेजर डायग्राम से रिप्रेजेंट करते हैं दोनों को। आगे बढ़ते हैं, वेव फॉर्म्स। वेव फॉर्म्स की बात आती है तो ये देखिए आपकी ये वाली एक्सिस ओमेगा टी है। ओमेगा टी कुछ और नहीं, या तो एंगल दिया रहता है, क्योंकि आप लोग ने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा है, वो साइन थीटा क्या रहता है, एंगल ही तो रहता है। तो उसी तरह इलेक्ट्रिकल में हम थीटा ना लिखकर ओमेगा टी लिखते हैं, एंगल्स के बारे में लिखते हैं। ठीक है, तो साइन ओमेगा टी ये सब क्या एंगल्स दिए रहते हैं इसमें। तो वोल्टेज और करंट की बात करें तो वोल्टेज आपका ये ज़ीरो पॉइंट से निकला और इस तरह से वेव फॉर्म बनकर जा रही होगी। उसी तरह करंट की क्या है, करंट भी साथ ही साथ उस वोल्टेज के साथ जा रही होगी, लेकिन थोड़ी सी कम उसकी वेव फॉर्म होगी। ठीक है, उसके नीचे थोड़ी वेव फॉर्म होगी। तो साथ ही साथ ज़ीरो पॉइंट से वोल्टेज भी स्टार्ट हो रहा है, ज़ीरो पॉइंट से करंट भी स्टार्ट हो रहा है। और अगेन मैं यहाँ पे बता रही हूँ कि वोल्टेज की इक्वेशन क्या होगी, V M sine omega T, और करंट की इक्वेशन क्या होगी, I M sine omega T. अब यहाँ पावर की बात आ गई। अब आपको वोल्टेज पता चल गया, करंट भी पता चल गया, करंट किस इक्वेशन से हम दे सकते हैं, तो आप इजीली पावर निकाल सकते हैं। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, V into आई, मतलब वोल्टेज इंटू करंट। तो V की जगह हमने वही पिछली वाली इक्वेशंस रख दी, V M sine omega T, और I की जगह क्या रख दी हमने, I M sine omega T. फिर अगेन क्या है, वी एम और I am को एक साथ लिख दिया और साइन ओमेगा टी और साइन ओमेगा टी क्या हो गए, मिलकर स्क्वायर बन गए।
मैथमेटिकली यहाँ सब चल रहा है, आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी होगी तो सब सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। फिर अगेन नेक्स्ट स्टेप क्या, अब ये स्टेप आ गया है। अब आपने पढ़ा तो फॉर्मूला क्या था, sine two square omega T, बल्कि जबकि यहाँ पर क्या है सिर्फ साइन स्क्वायर ओमेगा टी। तो आपने क्या करा, उस फॉर्मूले को बनाने के लिए आपने एक नीचे से टू डिवाइड कर दिया और ऊपर से टू मल्टीप्लाई कर दिया। तो क्या होगा आपका V M I M upon two तो एक साथ हो जाएगा। Two sine two sine square omega T का फॉर्मूला क्या होता है, one minus cos two omega T, वो आ गया आपका फॉर्मूला। फिर आपने ब्रैकेट को ओपन कर दिया, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो V M I M upon two, फिर V M I M cos two omega two, ठीक है, ये आ गया। फिर हमने स्टडी किया है, अभी आप लोग को नहीं पता होगा लेकिन आगे वाले लेक्चर्स में आपका थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि जो आपकी कॉस ओमेगा साइन ओमेगा जितनी भी ये होते हैं टर्म्स होते हैं, अगर इलेक्ट्रिकल में देखा जाए तो इलेक्ट्रिकल में साइनोसॉइडल वेव्स होती हैं, और साइनोसॉइडल वेव्स कैसे चलती हैं, इस तरह से चलती हैं। तो एक कंप्लीट साइनोसॉइडल की वेव जो रहती है उसकी जो एवरेज वैल्यू या फिर एवरेज वैल्यू जो रहती है वो हमेशा ज़ीरो रहती है। तो यहाँ पर जो कॉस टू ओमेगा टी की वैल्यू हम हमेशा ज़ीरो लेंगे क्योंकि एवरेज वैल्यू जो रहती है कॉस की ज़ीरो रहती है। तो ये वाला टर्म्स क्या हो जाएगा आपका पूरा ज़ीरो हो जाएगा, बचा क्या आपका V M I M upon two. आगे बढ़ते हैं, V M I M upon two बचा, इस टू को आप root two into root two लिख सकते हैं। मैथ्स में आप लोग क्या करते हैं, root two into root two की वैल्यू क्या होगी, टू ही तो होती है। तो आपने इसको V M upon root two I M upon root two कर दिया। फिर इन दोनों को अलग अलग कर दिया, V M upon root two I M upon root two. अब आगे जाके हम लोग पढ़ेंगे मैक्सिमम वैल्यू। मैक्सिमम वैल्यू का ही फॉर्मूला होता है वी इंटू आई हो गया, ठीक है। We into आई कैसे हुआ, क्योंकि V equal to V M upon root two होता है, V R M S equal to V M upon root two. ये आगे मैं डेफिनेशंस में बताऊंगी, अभी आप बस इतना याद कर लीजिए कि क्या होता है, V M upon root two की वैल्यू we होती है और I M upon root two की वैल्यू आई होती है, और ये आपका पावर का फॉर्मूला आ गया। I hope आपको मेरा बताया हुआ समझ में आया होगा। If you like my videos please do subscribe and do comments. Thank you.